जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। मीरा का प्रेम उपासना था तो कृष्ण को आराध्य बना दिया। रुक्मणी का प्रेम दाम्पत्य का था तो कृष्ण को पति बना दिया। मगर राधा का प्रेम उन्मुक्त था जिसने कृष्ण को कृष्ण ही रहने दिया। जी हाँ दोस्तों, बात कर रहे हैं वृश्चिक राशि के 25 सितंबर 2022 राशिफल की। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज आपके लिए शुभ अंक रहेगा आठ और शुभ रंग रहेगा येलो यानी कि पीला। आइए अब बात करते हैं डेली राशिफल के बारे में। इस राशि के जातकों का आज समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। पुरानी योजनाओं का प्रयास आज सफल होगा। धन संबंधी मामलों के लिए भी आज का दिन बहुत शुभ है। सेहत का थोड़ा सा ख्याल रखें। खान पान से संबंधित योजना बनाकर चलें। किसी बात का तनाव भी ना लें। माता पिता की सेवा करें। आर्थिक स्थिति आज बहुत अच्छी रहेगी पहले के मुकाबले। नौकरी पेशा लोगों को आज थोड़ी सी ज़्यादा भागदौड़ करनी पड़ सकती है। प्रेम स्थिति की अगर हम बात करें तो आज प्रेमी के समक्ष भावनाओं का इजहार करेंगे। कई रिश्तों में अलगाव की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है। आज आप मछलियों को आटे की गोलियां बनाकर डालें, हर कार्य में आपको सफलता मिलेगी। नौकरी पेशा लोग अपने बुद्धि और विवेक के बल पर न सिर्फ विरोधियों की साजिश को नाकाम करेंगे, बल्कि कारोबार के सिलसिले में आपको महत्वपूर्ण योजनाओं को सफल करने का भी मौका मिलेगा। इस दौरान सगे संबंधियों के साथ संबंध और भी ज़्यादा मजबूत होंगे। यदि आप किसी के साथ प्रेम संबंधों में चल रहे हैं, परिजनों की स्वीकृति आपके रिश्ते को मिल सकती है। सरकारी कामकाज में कोई समस्या चल रही थी तो आज वो भी खत्म हो जाएगी। इसके अलावा सेहत की दृष्टि से ये समय थोड़ा सा नरम कहा जा सकता है। आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आप हनुमान जी की उपासना करें, आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।